कांग्रेस ने तो बहुत साफ शब्दों में कहा है कि किनारा कर लिया है, वो नहीं इस इवेंट में जाना चाहते, उनको लगता है कि ये भाजपा का एक कार्यक्रम है। लेकिन आपने भी अपनी किताब में एक बार जिक्र किया है इस बारे में कि जो बाकी पुराने जो प्रधानमंत्री रहे हैं, चाहे कांग्रेस के ही रहे हैं, वो उन्होंने तो कभी राम मंदिर से इस तरह से किनारा नहीं किया, चाहे वो पीछे से वो हमेशा उसे सपोर्ट करते रहे और सामने भी कुछ ऐसी चीज़ें आई, ऐसे ऐसी चीज़ें आई जिसकी वजह से लगा कि हाँ वो सपोर्ट करते हैं। तो ऐसा तो नहीं है कि कांग्रेस ने कभी सपोर्ट नहीं किया है इस पूरे राम मंदिर आंदोलन को।
देखिए 1991 में तो कांग्रेस के मैनिफेस्टो का हिस्सा ही था ये कि वहाँ मंदिर बनाना है।
हम्म।
और और जैसा कि आपने कहा, मेरी किताब में भी ये जिक्र है कि इंदिरा गांधी ने भी 1983 में जब विश्व हिंदू परिषद की एकता माता यात्रा देश में घूमी थी, जो कि राम मंदिर मूवमेंट के प्रीकर्सर था, तो उस समय इंदिरा गांधी की टैसिट सपोर्ट थी, उन्होंने फंडिंग भी की थी उसकी, और वो कुछ कार्यक्रमों में जाने भी आ, जाना चाह रही थी, लेकिन उनको कहा गया कि ओपनली आप मत आइए, तो पीछे से सपोर्ट उनका था। और राजीव गांधी के जब प्रधानमंत्री थे तो बाबरी मस्जिद में ताले खुलवाए थे, जो कि 1949 के किस्से के बाद लगे थे वहाँ। और हर बार विश्व हिंदू परिषद पहल करता था कोर्ट में और कोर्ट ना कर देता था, लेकिन 1986 फर्स्ट फरवरी को राजीव गांधी के बिहाइंड द सीन्स पहल की वजह से कोर्ट ने वो ताले खोलने का आदेश दिया था। तो जिससे आइडिया था कि मुस्लिम वुमेन बिल जो कि शाहबानू को नकारने वाला था, उससे मुसलमानों को खुश कर देंगे और ताले खुलवा के हिंदुओं को खुश कर देंगे। दोनों चीज़ें नहीं हुई, लेकिन उस एफर्ट से मूवमेंट को एक बहुत बड़ा मूवमेंट में उछाल आया था, जिसने आगे की राजनीति को निर्धारित किया।
जी।
फिर नरसिम्हा राव जब कांग्रेस के प्रधानमंत्री थे 1992 में जब बाबरी मस्जिद को गिराया गया था 6 दिसंबर को, तो नरसिम्हा राव ने कुछ जर्नलिस्ट से कहा था उसके बाद कि उन्होंने पूछा था आप सो रहे थे या आप पूजा कर रहे थे, तो उन्होंने कहा था नहीं, आम, आप समझते हो मैं राजनीति नहीं समझता हूँ, मैं राजनीति में पैदा हुआ हूँ, मैंने ऐसा होने दिया।
हम्म।
तो कांग्रेस का हाथ रहा है। और नरसिम्हा राव तो वहीं मंदिर भी बनवाना चाहते थे, ट्रस्ट भी उन्होंने एक बनवाया था, लेकिन 1995 में पीछे हट गए थे। तो कांग्रेस ने लेकिन उसका एज अ पार्टी श्रेय नहीं लिया है कि हम मंदिर बनाना चाहते थे, हमारे नेताओं ने ये ये किया है।
हम्म। जी।
तो आ, आज कांग्रेस को मुझे लगता समझ में नहीं आ रहा, कुछ उनके नेता जा रहे हैं और एज अ पार्टी वो नहीं जा रहे हैं।
हम्म। जी।
हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने तो छुट्टी भी डिक्लेयर कर दी है।
जी। इस
झारखंड के चीफ मिनिस्टर जो उनके एलाई हैं उन्होंने आधी छुट्टी दी है।
उन्होंने
तो कांग्रेस के लिए एक दुविधा है और वो समझ में भी आती है दुविधा।
हम्म। अगर कांग्रेस इसका पूरा बाइकॉट कर रही है इस पूरे इवेंट का, तो क्या ये इंडिया अलायंस और कांग्रेस के लिए क्या ये सही फैसला है या अभी उस इसका रिपरकशन उन्हें दिखेगा?
देखिए, मैं मानती हूँ क्योंकि एक हिंदू समाज के लिए एक ऐतिहासिक क्षण है आज, और क्योंकि कांग्रेस पॉलिटिकल पार्टी है, इंडिया में जो पार्टीज़ हैं, अलाइज हैं, वो पॉलिटिकल हैं, तो क्योंकि ये सेंटिमेंट इतने बड़े तबके से जुड़ा हुआ है, उसको मद्देनज़र नहीं लेना, उसको ये बात सही है पॉलिटिकल है, ये बात भी सही है इसका फ़ायदा भाजपा को होने वाला है, क्योंकि भाजपा इस मूवमेंट से जुड़ी हुई है, ओपनली जुड़ी हुई है, उसको बढ़ावा दिया है। और आज नरेंद्र मोदी लोग मानते हैं, हालांकि सुप्रीम कोर्ट की वर्डिक्ट की वजह से आज मंदिर बना है, लेकिन लोगों का मानना है कि कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी का हाथ था उसमें, तो आ, ये सारा फ़ायदा उनको होने वाला है। लेकिन फिर भी क्योंकि एक सेंटिमेंट से जुड़ा है इतने बड़े तबके के हमारे देश में, तो कहीं ना कहीं मेन लाइन पार्टी कांग्रेस को तो जाना चाहिए था। चाहे बाद में क्रिटिसाइज़ भी करते कि पॉलिटिकल है, वो सब अपनी जगह है, लेकिन उस सेंटिमेंट की कदर
हम्म।
वहाँ जाके मुझे लगता अगर सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, अधीर रंजन चौधरी जिनको बुलाया गया था, तो जाते तो शायद अच्छा होता।
हम्म।